अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा टॉपिक है ब्लॉटिंग टेक्निक्स। आज हम ब्लॉटिंग के बारे में जो है वो पढ़ेंगे। ब्लॉटिंग बेसिकली ब्लॉटिंग होती क्या है? ब्लॉटिंग होती है कि मैक्रो मालिक्यूल्स को हम डिटेक्ट करते हैं, जैसे कि डीएनए, आरएनए और प्रोटीन्स हो गया, उसको हम डिटेक्ट करते हैं। ये जेल में होते हैं, उनको ट्रांसफ़र किया जाता है किसी सॉलिड सपोर्ट पर। सॉलिड सपोर्ट जैसे कि मेम्ब्रेन हो गई, नायलॉन मेम्ब्रेन, उस पर हम जो है उसको ट्रांसफ़र करते हैं कि विथ लेबल्ड प्रोब्स के साथ, माना कोई स्पेसिफिक लेबल्ड प्रोब्स होते हैं जिसके साथ हम जो है वो उसको बाइंड करते हैं। और उसके बाद आ जा रहा है इसका प्रोसीजर कि भाई हमने ये ब्लॉटिंग जो है हम करते क्यों हैं। These procedures help to determine the number of copies of genes present in given tissues. Means कि हम इसलिए करते हैं कि जो जीन की कॉपीज़ हैं, नंबर नंबर ऑफ कॉपीज़ वो कितनी है एक जी एक टिश्यू में, जो हमने सैंपल लिया हुआ है भाई उसमें जो number of copies of genes वो कितनी है। एंड then हम देखते हैं कि भाई उसमें कुछ चेंजेस तो नहीं आए उस जीन में, जैसे कि चेंजेस जैसे कि मीन्स के कुछ चेंज जीन का कुछ पार्ट जो है वो डिलीट हो जाना या इंसर्ट हो जाना या रीअरेंजमेंट हो जाना जीन की। रीअरेंजमेंट मीन्स के जैसे कि सीरीज़ हमारी होती है ए बी सी, उसको हम अगर चेंज करें मिसाल तो बी की जगह पे जो है वो सी आ गया या सी की जगह पे बी आ गया, ऐसे वो रीअरेंजमेंट कहलाती है। एंड then हमारी आ जाती हैं ब्लॉटिंग की टाइप्स। ब्लॉटिंग टेक्निक जो है उसकी तीन टाइप्स होती हैं बेसिकली, जैसे कि southern blotting, northern blotting and western blotting. Northern blotting northern blotting जो हम करते हैं वो आरएनए, मैसेंजर आरएनए को डिटेक्ट करने के लिए ये जो है वो नॉर्दर्न ब्लॉटिंग हम लोग करते हैं। And southern blotting southern blotting में हम डीएनए की सीक्वेंस को डिटेक्ट करने के लिए साउदर्न ब्लॉटिंग करते हैं। एंड then हमारा जाता है वेस्टर्न ब्लॉटिंग। वेस्टर्न ब्लॉटिंग हम प्रोटीन की जो है वो डिटेक्शन के लिए यूज़ करते हैं वेस्टर्न ब्लॉटिंग, उसके मॉलिक्यूलर वेट पर थ्रू जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस प्रोसेस से हम जो है वो वेस्टर्न ब्लॉटिंग करते हैं, प्रोटीन की डिटेक्शन करते हैं। रिजल्ट और रिज़ल्ट में हम लोग ये देखते हैं कि भाई हमने जो प्लॉटिंग की है उसका रिज़ल्ट क्या आया है। रिज़ल्ट में हम लोग ये देखते हैं कि भाई जो टारगेट जीन है हमारा, जिसको हम जो है वो ढूंढ रहे हैं कि भाई वो हमारे सैंपल में है या नहीं है, उसको हम चेक करते हैं रिज़ल्ट में कि वो है या नहीं है, प्रेजेंट है या नहीं है। Thank you. These are the contributors.